मैं रोड गांव की तमाम तरह की समस्याओं को लेकर के आज हम ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रहे हैं। इस वक्त हम बिल्कुल सात रोड गांव के मुहाने पे मौजूद हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं दूर तक पानी भरा हुआ है। ये बारिश का पानी है जो पिछले काफ़ी समय से सूखा नहीं है। आप देख सकते हैं हालात क्या हैं। यहाँ के स्थानीय दुकानदार और व्यापारियों से बातचीत करते हैं। सर, क्या नाम है आपका?
राजन शर्मा जी।
जी, यहाँ क्या स्थिति है? ये पानी इस तरह
ये पानी काफी दिनों से ही बारिश का पानी इकट्ठा होता है, ना पानी निकलने के लिए कोई निकासी है जी। हमने निगम में भी बोल लिया, कमिश्नर साहब को भी बोल लिया, लेकिन हमारी कोई सुनवाई नहीं होती। पानी की निकासी की वजह से यहाँ इतने बड़े बड़े मच्छर हैं और बदबू आती है जी। कोई भी हमारी सुनवाई नहीं करता। हम रिक्वेस्ट करते हैं कमिश्नर साहब से कि हमारा पानी निकलवाया जाए और सीवर का हमारे से महज ही बीस फुट जगह में ही पाइपलाइन है, अगर वो हो जाए तो बड़ा।
तो ये समस्या खत्म हो जाएगी। क्या कहेंगे सर आप समस्या को?
सर ऐसा है, यहाँ जिंदल फैक्ट्री के बाहर का एरिया है। हमारे यहाँ हज़ारों इतने ट्रक आते हैं जाते हैं। उस हर ट्रक के अंदर दो आदमियों का स्टाफ है। गाड़ियाँ यहाँ खड़ी होती हैं पार्किंग एरिया में। सभी को कोविड का समय चल रहा है, स्वास्थ्य के लिहाज से देखते हुए ये बढ़ावा है कोविड को। गवर्नमेंट तो मदद कर रही है कि सेंट्रल लेवल पे कि ये कम हो रहा है हमारे यहाँ से, बाकी इस चीज़ को देखें तो ये बढ़ रहा है, तो ये नहीं होना चाहिए, गलत है।
हाँ जी, क्या नाम है?
नवीन।
पानी की स्थिति यहाँ पर बारिश में इसी तरह से होती है।
पानी की स्थिति ये लोगों को बीमार करने के कारण कर वजह बनी हुई है ये। यहाँ पे दिन रात इतने मच्छर है कि यहाँ से गली वालों को निकलना भी बड़ा मुश्किल हो रहा है।
मच्छरों की समस्या तो होती है जी।
सर सर पहले तो कोरोना की मार थी, अब जगह जगह पानी भरा रहता है, उससे मच्छरों में बीमारी की तो संभावना है पूरी पूरी। जब तक इसका कोई स्थायी समाधान नहीं होगा सीवरेज वगैरह, तब तक ये ऐसे होगा भी नहीं। झील है या तो दो बूंद होते ही पानी पूरा भर जाता है।
सड़क से काफ़ी नीचा है तो सारा पानी बह करके इधर ही आता है।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। चारों तरफ से देखो यहाँ पर झील है, बाकी ऊंचा है तो यहीं पर आएगा। और मैं सरकार से दरख्वास्त है मेरी कि इसको जल्दी से जल्दी इसका समाधान कराया जाए, ताकि यहाँ पर मोस्टली तो ड्राइवर भाई आते हैं जो यहाँ बीमार होकर दूसरी जगह जाते हैं, वहाँ भी फिर चांसेस बन जाते हैं। एक बीमार यहाँ से दूसरी जगह जाएगा तो उसमें बीमारी की संभावना ज़्यादा है।
तो यहाँ पर ख़ास तौर से पानी की निकासी की कोई व्यवस्था नहीं है। इलाका ये जो क्षेत्र है ये नीचा पड़ता है तो तमाम जो पानी बह करके यहाँ आता है। हालांकि यहाँ के स्थानीय निवासियों का साफ तौर से कहना है कि कई बार इन्होंने जो है प्रशासन से इस मामले की शिकायत भी की है और ये जो पानी है आप कह सकते हैं कि डेंगू, चिकनगुनिया और तमाम तरह की जो बीमारियां हैं, मच्छर जनित जो बीमारियां हैं, वो आज के ही इसी मौसम में फैलती हैं, बारिश और मानसून के मौसम में फैलती हैं। और आप देख सकते हैं ये पानी बारिश का कब से और कहाँ से यहाँ इकट्ठा हुआ है, कितने दिनों से। तो जाहिर तौर पर जो है मच्छर जनित जो बीमारियां होंगी वो आपके स्वास्थ्य पर और तमाम चीज़ों पर कहीं ना कहीं एक बड़ा सवाल खड़ा करती हैं।
और स्थानीय निवासी जो है बेहद परेशान और हताश नजर आते हैं, क्योंकि जब समस्याओं का निदान और समाधान नहीं होता है। क्या नाम है जी आपका?
राहुल नाम है जी।
राहुल जी, बताएं क्या स्थिति है?
स्थिति बहुत बुरी है जी, गंदा पानी है, मच्छर पैदा हुए हैं, एक महीने से परेशान है। नगर निगम के कमिश्नर भी आ लिए और पीडब्ल्यूडी वाले भी आ लिए, सबसे कह दिया, एक महीने का एस्टीमेट दिया था, बोले सीवरेज के कनेक्शन नज़दीक है करवा देंगे, अब तक कोई सुनवाई नहीं, ना कोई आने लग रहा।
जी, अगर कनेक्शन हो जाए तो ये पानी यहाँ इकट्ठा नहीं,
पानी इकट्ठा नहीं होगा, ना किसी को परेशानी होगी। यहाँ रात को आदमी सोते हैं, गाड़ियाँ खड़ी होती है, हर प्रकार की दुविधा है जी। रोड है, रोड फट गया, शीशे टूट गए, गाड़ियों से पत्थर लगने लग रहे हैं, सिर्फ इसी पानी की वजह से है जी।
बिल्कुल। तो ये पानी जो है बड़ी समस्या बना हुआ है यहाँ के स्थानीय व्यापारियों और दुकानदारों के लिए। हाँ हाँ जी,
हमने निगम को, पीडब्ल्यूडी को बार बार शिकायत कर ली है, लेकिन हमारी सुनाई नहीं हो रही है कोई भी। अभी पीछे हम कमिश्नर साहब के पास गए थे, उन्होंने भी हमारी कोई सुनवाई नहीं की।
क्या कहा उन्होंने उस वक्त? आश्वासन दिया होगा कि हम
कहते हैं कि हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन कोई काम नहीं करवा रहा साहब। हाँ।
सिर्फ और सिर्फ कोरे आश्वासन दिए जाते हैं और जब आप मिलने जाते हो अधिकारियों के पास तो उस वक्त जो है वो सिर्फ इतना कहते हैं कि हाँ ठीक है हम काम करवा देंगे। लेकिन आप तस्वीरें जो है इस तरफ एक बार देख लें कि वाकई में स्थिति और हालात क्या हैं। यहाँ पर स्थिति बेहद चिंताजनक है। पानी, क्योंकि ये निचला इलाका है तो जाहिर सी तालाब सी ऐसी स्थिति यहाँ पर बनी हुई है। मच्छर और तमाम दूसरे जो जीव हैं वह यहाँ पैदा होंगे, तो जाहिर तौर पर जो है लोगों के स्वास्थ्य के लिए बड़ा खिलवाड़ यहाँ होता हुआ नजर आ रहा है। सात रोड गांव की तमाम समस्याएं हम लेकर यहाँ हाजिर हुए थे। सात रोड खास में क्या-क्या दिक्कतें हैं, इस सीरीज में हम आपको वो तमाम समस्याएं दिखा रहे हैं। ये वो स्थान है जहां से सात रोड गांव की शुरुआत होती है। शुरुआत से ही समस्या जन्म लेती है और गांव की तमाम तस्वीरें आप देखेंगे कि वहां हालात कैसे हैं। लगातार बने रहिए The Nation Times के साथ। ये तस्वीरें, ये खबर, ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, तभी इन तमाम तमाम समस्याओं का समाधान हो सकेगा। यदि आपके क्षेत्र में कोई बड़ी समस्या है जिसका निदान, जिसका समाधान नहीं हो रहा है, तो The Nation Times के नीचे जो नंबर फ्लैश हो रहे हैं, हमारे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर लिखे हुए हैं, उस पर आप कॉल कर सकते हैं। हम आपके क्षेत्र की वो तमाम तस्वीरें प्रशासन तक, सरकार तक पहुंचाएंगे। यदि आपके क्षेत्र में हमारी टीम नहीं पहुंच पा रही है तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपनी उस क्षेत्र की हालात, वहां की तस्वीरें आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। हम उन तमाम खबरों को अपने news channel का एक, एक के स्थान पर स्थान देंगे और उसे प्रशासन तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का हमसे जुड़ने के लिए।